नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह agri commodities यानी कृषि फसलों में क्या रुझान देखने मिलेगा। तो पिछले हफ्ते हमने जो एक कॉमन थीम सारे ही agri commodities में देखी वो एक करेक्शन की थीम थी, जहां पर जो प्राइजेस हैं उनमें गिरावट का रुख देखने मिला, चाहे वो मसाला कॉम्प्लेक्स हो या फिर सोया कॉम्प्लेक्स हो या कॉटन हो या कॉटन सीड ऑयल केक हो। हमने देखा कि ऊपरी स्तरों से एक गिरावट का रुख देखने मिला है। ग्वार सीड और ग्वार गम यहाँ पर भी एक करेक्शन का रुख देखने मिला है। तो पूरा ही एग्री कॉम्प्लेक्स पिछले हफ्ते या पिछले दो हफ्तों से लगभग मैं कहूँगा करेक्शन में है। लेकिन आने वाले हफ्ते में जो जिस तरह से डेवलपमेंट्स हो रही हैं, ऐसा लगता है कि दोबारा इनमें तेज़ी का रुझान देखने मिल सकता है। तो शुरुआत करेंगे ग्वार गम और ग्वार सीड से। यहाँ पर हमने ऊपरी स्तरों से अच्छी करेक्शन आते हुए देखी। ग्वार गम में हमने देखा कि करीबन 12,800 के आसपास जो हाइस बने थे वहाँ से 11,600 तक प्राइस फिसल गई। और हफ्ते का क्लोजिंग है जो है वो लगभग थोड़ा सा पुल बैक दे के 11,750 के आसपास देने में प्राइस कामयाब हुई है। ऐसा लगता है कि जो हमने लगभग मार्च से 10,300 से लेकर 13,200 तक की जो रैली देखी उसका ये एक करेक्शन था और इसके बाद निचले स्तरों से दोबारा निवेश मांग जो है वो बढ़ने की उम्मीद दिखाई दे रही है। तो आने वाले हफ्ते में मुझे लगता है कि जो पहले के टारगेट रह गए थे 12,800 के, वो हो सकता है हमें आने वाले दो से तीन हफ्तों में दिखाई देंगे। स्पेसिफिकली अगर अगले हफ्ते की बात करूं तो 12,300 का एक इमीडिएट लक्ष्य हो सकता है जो ग्वार गम में हम लेके चल सकते हैं। वहीं ग्वार सीड में ऐसा लगता है कि 5,800 से बढ़त दिखाई दे सकती है प्राइजेज़ में। इमीडिएट तौर पर 6,300 का एक लक्ष्य लेके चला सकता है अगले हफ्ते के लिए। और जो मेजर अपोजिशन बाई की हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, 6,800 का जो लक्ष्य है अभी भी पेंडिंग है, वो आने वाले कुछ हफ्तों में हासिल होने की यहाँ से उम्मीद दिख रही है, क्योंकि एक करेक्शन ऑलरेडी आ चुकी है और यहाँ से नई तेज़ी की शुरुआत देख पाएंगे। वहीं अगर मसाला कॉम्प्लेक्स में हम हल्दी की बात करें तो हल्दी में पिछले हफ्ते हमने प्राइजेज़ में नरमी की बात की थी, जहां पर 8,600 के नीचे के स्तर आ जाएंगे ऐसी एक पॉसिबिलिटी थी। हमने प्राइजेस को 8,100 तक जाते हुए देखा और उसके बाद एक रिकवरी, रिकवरी हमने देखी है, 8,315 से 20 तक का क्लोज़ आया है। ऐसा लगता है कि जून वायदा में जो आगे जाकर एक एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। जहाँ तक फ्यूचर्स मार्केट का सवाल है, हम देखेंगे कि एक रिकवरी आ सकती है 8800 तक, तो मैं करंट प्राइस पे बाइंग करने की सलाह देना चाहूँगा। वहीं जीरे में भी हमें लगता है कि एक करेक्शन जो थी वो काफ़ी बड़ी करेक्शन हमने तेईस हज़ार के ऊपरी ऊपर के स्तरों से देखी है, लगभग इक्कीस हज़ार के लोज बनते हुए देखे हैं। क्लोजिंग इक्कीस हज़ार दो सौ की देखने मिली है जून वायदा में। अब यहाँ से बाज़ार जो है दोबारा तेज़ी की तरफ जाने के लिए तैयार है और अपसाइड में इमीडिएट तौर पर बाईस हज़ार तीन सौ का एक लक्ष्य लिया जा सकता है और दोबारा तेईस हज़ार तीन सौ से चार सौ तक के लक्ष्य पोजिशनली लिए जा सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। आ, वहीं पर जहाँ तक आ, मैं बात करूं कि आ, जो धनिया का सवाल है, धनिया में भी हमने देखा कि एक गिरावट का रुख दिखा था और उसके बाद में जो क्लोजिंग आई है वो रिकवरी देकर आई है। आ, धनिया में हमने देखा कि तेरह हज़ार दो सौ के ऊपर के स्तर टेस्ट हुए थे और उसके बाद लगभग ग्यारह हज़ार दो सौ के लोज़ बनते हुए देखे। हालांकि जो क्लोज़ था हफ्ते का वो ग्यारह हज़ार चार सौ के ऊपर देने में प्राइजेस कामयाब हुई हैं। यहाँ पर भी आ, मेरा मानना है कि ग्यारह हज़ार के ज़्यादा नीचे प्राइजेस जो हैं वो टिक नहीं पाएंगी और एक आ, अच्छी रिकवरी हमें प्राइजेस में आने वाले कुछ सेशंस में देखने मिलेगी। जो निवेशक हैं यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं क्योंकि अपसाइड में अभी भी काफ़ी पोटेंशियल बाकी है, प्राइजेस को जाने के लिए काफ़ी जगह है। इमीडिएट तौर पर अगर देखा जाए तो ग्यारह हज़ार आठ सौ का एक लेवल होगा जो बहुत ही शॉर्ट टर्म टारगेट होगा, आ, लेकिन पोजिशनली मैं समझता हूँ कि तेरह हज़ार के स्तर हमें दोबारा दिखाई दे सकते हैं और उसके ऊपर पोजिशनल बेसिस पे चौदह हज़ार तीन सौ का लॉन्ग टर्म व्यू यानी एक क्वार्टर का अगर हम व्यू लें तो यहाँ से करीबन तीन हज़ार रुपये की तेज़ी आने वाले एक तिमाही में हमें देखने मिल सकती है। वहीं पर एम सिक्स कॉटन की आ, मैं बात करूं तो forty six thousand two hundred का जो लक्ष्य हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था वो हासिल हो गया। वहाँ से एक करेक्शन भी देखने मिली, पैंतालीस हज़ार आठ सौ के करीब के लोज बनते हुए देखे मई वायदा में और उसके बाद छियालीस हज़ार छः सौ के ऊपर की क्लोजिंग आई है। ऐसा लगता है कि हालांकि जो ये अप ट्रेंड है या प्राइस में जो उछाल है वो काफ़ी समय से जारी है, लेकिन कुछ समय और जारी रहेगा और 48,500 यानी अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का एक अगला पोजिशनल लक्ष्य लेके चलना चाहिए। आ, क्योंकि बाज़ार जो है वो काफ़ी हायर लेवल पे ट्रेड कर रहा है तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि स्टॉप लॉस ज़रूर रखिए। तो अगर आप छियालीस हज़ार तीन सौ से दो सौ के बीच बाय करना है जो एक इमीडिएट सपोर्ट है, तो यहाँ पर जो स्टॉप होना चाहिए वो पैंतालीस हज़ार छः सौ के नीचे होना चाहिए। इमीडिएट तौर पर जो लक्ष्य होगा वो सैंतालीस हज़ार छः सौ का होगा, लेकिन पोजिशनली जिस प्रकार मैंने बताया अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का लक्ष्य हासिल हो सकता है मीडियम टर्म बेसिस, तो वो एक लक्ष्य लेके चल सकते हैं।
वहीं पर कॉटन सीड ऑयल केक की बात करूँ तो काफ़ी महीनों से जो मैं 3550 का लक्ष्य लेके चल रहा था, हालाँकि 2900 के नीचे इमीडिएट तौर पर जो लेवल है वो निकल चुका था और 2800 के भी स्तर हमने देखे, लेकिन जो क्लोजिंग हमने देखी है पिछले हफ्ते की 3000 के ऊपर आई है और हमने एक काफ़ी डिसेंट करेक्शन 3460 जो लगभग जनवरी में हाई बने थे उसके बाद में हमने चार महीनों का करेक्शन देखा है और अब ऐसा लगता है कि प्राइस जो है दोबारा तेज़ी की तरफ जाने में कामयाब होंगी। इमीडिएट बेसिस पे मैं समझता हूँ 2800 के ऊपर जब तक प्राइसेस हैं तब तक बाय ऑन डिप कर सकते हैं, यानी जो ट्रेडर्स हैं वो स्टॉप लॉस जो हैं 2800 के नीचे का लेके चल सकते हैं। और अगर किसान हैं तो वो यहाँ से एक बेहतर लेवल की उम्मीद कर सकते हैं। बेहतर लेवल से मेरा मतलब है इमीडिएट तौर पर अगर हफ्ते भर की बात करें तो तीन एक सौ पचास और पोजिशनली मैं भी समझता हूँ कि 3320 का लक्ष्य लिया जा सकता है, जिसके बाद अब भी मैं कहूँगा कि 3550 का स्तर हासिल हो सकता है, लेकिन उसे आने में हो सकता है कि एक क्वार्टर या एक तिमाही का समय लग जाए। तो मैं करंट लेवल से जिस प्रकार मैंने पहले कहा था कि सारे ही agri commodities में एक तेज़ी का रुझान देखने मिल सकता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि कॉटन सीड ऑयल केक में भी वो एक व्यू दोबारा उसकी शुरुआत हुई है और यहाँ से मैं तेज़ी की उम्मीद करना चाहूँगा। वहीं मेंथा ऑयल में भी हमने देखा कि एक गिरावट का रुख इनिशियली देखने मिला है, लेकिन जो हफ्ते का क्लोज़ आया है एक हज़ार छियासी के ऊपर दिया है मई वायदा ने। ऐसा लगता है यहाँ से एक रिकवरी 1110, 1110 यानी देखने मिल सकता है स्तर। हालाँकि अपसाइड जो होगा यहाँ पर थोड़ा लिमिटेड होगा। एक हज़ार एक सौ दस के स्तर अगर नहीं निकल पाते तो मैं समझता हूँ कि दोबारा हमें वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग या करेक्शन का दौर देखने मिलेगा। तो एक लिमिटेड अपसाइड के साथ मेंथा ऑयल में ट्रेड होने की उम्मीद है। वहीं पर सोया कॉम्प्लेक्स में हमने अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी सोयाबीन में करेक्शन आते हुए देखी और यहाँ डोमेस्टिक बाज़ार में भी मुझे लगता है कि हम 8000 के स्तरों के ऊपर ज़्यादा टिक नहीं पाए और एक करेक्शन दी है बाज़ार ने। हालाँकि जो करेक्शन है यहाँ से सीमित दिखाई दे रही है, मुझे नहीं लगता कि 7100 के नीचे बाज़ार जाएगा और अपसाइड में दोबारा हमें 7700 शॉर्ट टर्म और 8100 मीडियम टर्म यानी तीन से चार हफ्ते का व्यू लें तो 8100 का एक लक्ष्य देखने मिल सकता है।